I am forty years old real age अरे भाई, मैं नहीं, ये जो बड़कन्नी जिज्जी हैं, उनका वीडियो आया है और वीडियो का टाइटल कुछ इस प्रकार से है। तो चलिए, मैंने सोचा आप लोगों के लिए वीडियो ले आते हैं। और जिज्जी की भाई एज से रिलेटेड हम लोग, मुझे जहाँ तक याद है, मैंने अपनी कुछ दिनों पहले ही, कुछ दिनों पहले ही क्या इनफैक्ट कल वाले लाइव में हम लोग ये बात कर रहे थे, क्या जिज्जी पैंतीस की है, क्या जिज्जी थर्टी सेवन की है है ना? तो जिज्जी ने भैया हमारा कंटेंट चुरा लिया दोस्तों। So friends welcome to my channel और जिज्जी का टाइटल आप देख ही रहे हैं। तो असल में जिज्जी कितने ईयर की हैं? कोई कहता है जिज्जी को रील में आके भैया जिज्जी इंस्टाग्राम पे रील्स डालती हैं और जिज्जी को कोई बोल के जाता है हाँ बड़ी आई, उन्नीस साल की बन रही है हाँ वैसे तो ये थर्टी सेवन ईयर्स ओल्ड है, सैंतीस साल की और बन रही है उन्नीस। तो जिज्जी ने बोला, आप लोग मुझे कुछ भी समझो हाँ आज मैं आपको फाइनली अपनी रियल एज बताऊँगी। तो जिज्जी ने बोला है, मैं नाइन्टी वन बॉर्न हूँ गाइस अब आप लोग लगा लो मैं कितने की हूँ। हम्म, मैं सोचती हूँ जो लोग मुझे यहाँ पे आके हेट कमेंट्स करते हैं अरे जिज्जी एक मिनट ठहरो ठहरो। आप कुछ दिनों पहले जाओ जब आप कहते थी कि लोग आपके नाम से आ, मतलब आपकी बातें करते हैं तो अच्छी बात है है ना? उनको करने दीजिए अपना काम मुझे बुरा नहीं लगता। अभी आपको क्या हो गया? उस टाइम तो बड़ा मेडिटेशन स्पिरिचुअलिटी की बात कर रही थी। अभी आपको जिज्जी एज वाले कमेंट्स पे गुस्सा क्यों आने लगा? So friends welcome to my channel it's me Swati कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मज़े में होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जिज्जी की हो गई थी कल तबीयत ख़राब। हाँ जी। आज इन्होंने आफ्टरनून से स्टार्ट किया है संडे है और आज बाहर बैठ के खा रही हैं खूब सारे ऑरेंजेस और एप्पल्स चाय इन्होंने बहुत पहले पी है, ठीक है? और कह रही हैं कि बिल्कुल मैंने खाना नहीं खाया, बॉडी को मैंने बिल्कुल रेस्ट दिया है। कल रात को हो गई थी जिज्जी की तबीयत ख़राब। अब आप पूछे कि तबीयत हुई क्यों ख़राब? क्योंकि जिज्जी फ्रेंड्स के साथ चली गई थी और जिज्जी ने पनीर की सब्ज़ी के साथ मिस्सी की रोटी खाई, कौन खाया? तो जिज्जी का असल में हो गई ओवर ईटिंग, है ना? तो कॉर्न डाइजेस्ट हो जाता है, बट ऑलरेडी दिन में मैंने इतना कुछ खा लिया था तो उस वजह से मेरे को दिक्कत कर रहा था, ऊपर तक आ रहा था। कई बार होता है जिज्जी आप ओवर ईटिंग करोगी, वैसे घर में भूखी प्यासी रहती है, हाँ वहाँ जाके जिज्जी ने मतलब खा लिया, बहुत सारा खा लिया। वीडियो में तो जिज्जी दिखा दी, देखो मैं ये अजवाइन का पानी और मैं ये ज्वार की रोटी और ये खा रही हूँ, लेकिन जैसे ही कैमरा ऑफ होता है जिज्जी बाहर जाती हैं और देखो खूब पनीर की सब्जी, खूब चीज़ें पेल के आती हैं और फिर जिज्जी को हो जाती है तबीयत खराब, ठीक है। बॉडी बॉडी को फाइव थर्टी खाने की आदत हो गई है, हल्का खाने की, तो बॉडी पचा नहीं पाती है। जिज्जी कह रही है कि मैं साढ़े पाँच बजे तक अपना डिनर कर लेती हूँ, है ना, तो बॉडी को अब लाइट खाने की आदत हो गई है। बाकी आज मैंने अच्छे से बालों को तेल लगाया, बाहर बैठी हूँ और हाउस हेल्पर अंदर क्लीनिंग कर रही है, मुझे अंदर आने नहीं दे रही है, तो मैं आराम से बाहर बैठ के रेस्ट कर रही हूँ। हाउस हेल्पर ने मुझे साफ मना कर दिया कि जिज्जी जब तक मैं कर ना लूँ अपना झाड़ू पोछा तुम कतई मत आना, तुम आओगी पैर बनाओगी और मेरा काम खराब करोगी।
सुबह से इतने लोगों से कांटेक्ट किया है मैंने शॉपिंग सूट की, हे भगवान, आज भी जिज्जी का सूट सूट अब जब तक शादी ना हो जाए दोस्तों, ये सूट वाला टॉपिक ना जिज्जी का आता ही रहेगा। खैर, और जिज्जी ने एक आज अजीबो गरीब बात बताई, अजब गजब बात हुई भाई, जिज्जी की सूट में शॉपिंग और suit select करने में हेल्प करी इनकी भाभी आई I mean होने वाली भाभी Anchal ने। सोचिए, Anchal की शॉपिंग और इस Anchal के सैया, यानी कि अरे भैया अभी होने वाले सैया, मतलब पप्पू की शॉपिंग में दोनों बहनों का योगदान नहीं, लेकिन इन दोनों बहनों की शॉपिंग भी उस बेचारी Anchal को करवानी पड़ रही है। खैर, सिलेक्ट करने में सूट्स जिज्जी की हेल्प करी है Anchal ने, जिज्जी ने बताया है, और फोटोज खींच खींच के भेजी हैं। हमने five to six suits select किए हैं, शादी के लिए चाहिए, त्योहार भी आ रहे हैं, और भाई हमारी बड़कन्नी जिज्जी का <laughs> बर्थडे भी तो आ रहा है अक्टूबर में, भूल गए आप लोग। और पंजाब में अच्छी वैरायटी होती है सूट्स की, और मैंने दो सूट्स तो मंगवा लिए हैं, जिज्जी ने बताए थे ना बाईस सौ चौबीस सौ, बाकी दो सूट्स और मैंने पटियाला से मंगाए हैं, क्योंकि इनके, इनके जो फ्रेंड हैं, है ना, उनके थ्रू मैंने मंगवाए हैं। खरीदारी हमने जब हम हिमा, आज जिज्जी ने इस चीज़ का आंसर दिया है भाई, देखो जो हम लोग क्वेश्चन उठा रहे थे कि भाई इतनी इस टाइम है ना, श्राद्ध में तो कोई शॉपिंग नहीं करता, तो आप लोग शॉपिंग क्यों कर रहे हो, लोग अच्छे दिन आते हैं जब नवरात्रि तब शॉपिंग करते हैं। तो जिज्जी वॉज लाइक कि जब हम लोग हिमाचल गए थे इस बार, अरे भैया जिज्जी भागी भागी गई थी ना, तब हम लोगों ने थोड़ी शॉपिंग करना शुरू कर दिया था। अब जिज्जी कुछ तो बोलना है, अब जिज्जी क्या ही बोले, तो ये जिज्जी ने एक्सक्यूज़ दिया है। इसलिए ऐसा बोलते हैं कि जो मेजर खरीदारी हम लोग नवरात्रि में करेंगे, और हम सब जुटे हुए हैं शॉपिंग में, है ना, लेकिन कलेक्ट हम लोग जो भी चीज़ ले रहे हैं, खरीद रहे हैं, वो नवरात्रों में करेंगे। बाकी माली भैया आए थे आज, अपने पौधों को दिखा रही हैं जिज्जी के पौधे भी कंटेंट है, सारे पौधों की अच्छे से गुड़ाई वगैरह करके गए हैं, और अच्छे से सारी चीज़ें जो भी डालनी थी, खाद वगैरह वो डाल के गए हैं। आप लोगों ने जो बोला था ना इस प्लांट के लिए, जो इनका बहुत हाइट पे काफ़ी ऊपर तक आ गया प्लांट, उसके लिए जिज्जी कह रही थी कि वो कह रहे थे कि हाँ जैसे आप लोगों ने बोला था उसको काट देंगे और उसको स्नेक प्लांट बोलते हैं, घर में सांप नहीं आते हैं। और फिर जिज्जी अंदर आ गई हैं, अंदर आके आ, हमारे चार गीज़र आ गए हैं, दो इनकी फ्रेंड के गीज़र हैं, दो इनके गीज़र हैं, वो सब दिखा रही हैं। और लंच में जिज्जी ने आज बनाई है अरहर की दाल, जवार की रोटी बनाई है, और ये आ रहे हैं लंच करने। जिज्जी मुझे तो ये समझ ही नहीं आता ये कौन सा ऑफिस है जो संडे को भी खुला रहता है भाई। हाँ, whole nation wants to know, मतलब क्या है ये। आप जिज्जा जी आते हैं रात में खाना खाते हैं फिर जाते हैं, फिर जिज्जा जी संडे को भी मतलब ऑफिस चले जाते हैं, क्योंकि ऑफिस में इंपॉर्टेंट काम होते हैं, घर में बैठ के काम नहीं हो पाता है तो ऑफिस चले जाते हैं। ये तो भैया अब सोचने वाली बात है। अब तो मुझे डाउट होता है कि तुम्हारे हस्बैंड तुम्हारे साथ रहते भी हैं कि नहीं रहते हैं, कई बार ये डाउट आता है मन में। मतलब इनके हिसाब से संडे को भी ऑफ़िस चले गए हैं संडे को। खैर, अरहर की दाल बहुत दिनों बाद बनाई है और मौसम बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो रहा है, बिल्कुल गर्मी नहीं है। हाँ जी, अब थोड़ा मौसम चेंज हो गया, ठंडा हो गया मौसम। और हमने पाँच छः suit select किए हैं, आपको दिखाती हूँ। तो जिज्जी ने जो अपने पाँच छः सूट थे वो दिखाए हैं। घर साफ हो गया है, अब फाइनली जिज्जी नहाएँगी। खैर, वो जो सूट है जिज्जी ने एंड में वीडियो के दिखाए, एक लाल रंग का था, एक पिंक कलर का था, एक ग्रीन कलर का था और एक I think grey colour का था। लाइट डार्क सब सिलेक्ट किए हैं जिज्जी ने साथ साथ। कुछ लोग भैया वो जो डिवाइडर है सफ़ेद रंग का उसका पूछ रहे थे कि जिज्जी आपने कहाँ से लिया, तो जिज्जी ने वो पेपर फ्राई से लिया, जिज्जी ने बता दिया है। और जो टेबल पे, डाइनिंग टेबल पे जो जूट के प्लेसमेंट थे वो भी जिज्जी ने वहीं से लिए हैं। जूसर निकाला लेकिन जूस बनाया नहीं जिज्जी ने, ऐसे ही खा लिए क्या एप्पल ऑरेंजेस। और इनको आने में टाइम लगेगा, मैंने सोचा कि मैं नेल पेंट लगा लेती हूँ। आज जिज्जी ने जितने भी कलर के नेल पेंट कल लाई नहीं थी जिज्जी, अरे आप भूल गए एच एन एम से फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट पे सब लेके बैठी थी और अच्छे से टिश्यू से नेल पेंट रिमूव कर रही थी। तो बोल भी रही थी साथ साथ कि अगर आपके पास कॉटन ना हो तो आप इन टिश्यू पेपर से, टिश्यू से अपना नेल पेंट रिमूव कर सकते हैं। और suit select हो गए हैं, इतना अच्छा लग रहा है। और इनका तो मैंने कल ही सेलेक्ट हो गया था, लड़कों का तो बहुत ही आराम से हो जाता है, उनको कोई टेंशन नहीं है, लेकिन लड़कियों को तो एंड तक शॉपिंग ही चलती रहती है, है ना। आज बस मैं दो बार चाय पी है सुबह से और कल शाम से तबीयत ख़राब हो गई थी। और कौन सी नेल पेंट लगाऊं, नेल्स मेरे छोटे हैं लेकिन मैं नेल पेंट ज़रूर लगाऊंगी। और जिज्जी ने कुछ ये भी बोला है कि जितने भी कलर के नेल पेंट है ना तुम्हें दिख रहे हैं, इन सारे रंग के मैं सूट भी लेने वाली हूँ। ये कलर्स मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। और मैं जब नेल पेंट लगाती हूँ तो मैं इस तरह से हाथ, इस तरह से ऐसे ऐसे करके हाथ दिखाती रहती हूँ, मेरी आदत है गाइस, आदत है। अब अच्छा नेल पेंट कलेक्शन हो गया है, जितने भी नेल पेंट्स हैं मेरे उतने सूट लूँ, असी सूट लेवांगे लेंगे, है ना। बेबी अच्छे लगते हैं, सूट लूँगी, इन सब के कलर मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। बेबी पिंक की बात कर रही थी कि अच्छा तो लगता है लेकिन हर एक पे सूट नहीं करता, मेरी फ्रेंड भी ऐसी बोल रही थी। जिज्जी जिज्जी वॉज लाइक कि लाइट कलर के सूट ही मुझे अच्छे लगते हैं। एक या दो लाइट कलर चूज़ किए, बाकी मैंने इस बार डार्क कलर भी चूज़ किए हैं, त्योहारों पे भी पहनूंगी। मेकअप पार्लर से कराऊं या खुद करवाऊं, आप लोग बताओ। पहले जिज्जी बोल रही थी भैया कि जिससे मैंने शादी पे जिससे मेकअप कराया था मैंने, वहीं से मैं इस बार सोच रही हूँ मेकअप कराने का। खैर लहंगा पहनूं या गाउन पहनूं या साड़ी पहनूं तो मेकअप कराना चाहिए, बाकी जहाँ जाना है वो जगह दूर है। तो जिनसे शादी में तैयारी हुई थी उनसे तैयार हूँ, मेरा मन है, जबकि मैंने आपको पहले बता दिया। कर्ल कराऊँ, क्या कराऊँ, या चीर करके ऐसे स्ट्रेट कराऊँ, अभी समझ नहीं आ रहा है। और इनका तो ग्रे कलर का आउटफिट है, कल ही सिलेक्ट कर लिया था, और अंदर जाएगी वाइट शर्ट। बाकी ऑडियंस बोलती है कि डार्क कलर पहनो अपनी ज़िंदगी में, कलर लाओ, ज़िंदगी जियो, और बार बार शादी नहीं आती है, है ना। पति को लाइट कलर अच्छे लगते हैं, मैं क्या करूँ, मैं तो डार्क कलर पहनना चाहती हूँ, लेकिन मेरा पति हमेशा लाइट कलर लाइट कलर ही कहता है। और जिज्जी फिर कहते हुए दिखी थी कि मुझे पता नहीं क्यों लाइट कलर पसंद आते हैं, मेरी उम्र हो गई है शायद। फिर इसी से जिज्जी ने टाइटल लगा दिया चालीस साल की है।
मैं रील डालती हूँ तो भैया पता नहीं वो आदमी औरत वो हमेशा आके बोलती है कि she is thirty seven years old she shows she is nineteen years old मैं नाइनटीन नाइनटीन वन बॉर्न हूँ। तो आज जिज्जी ने क्लियर किया है दोस्तों, आज सारी जितनी भी बातें होती हैं उनको जिज्जी ने विराम देते हुए बोला है कि मैं नाइन्टी वन बॉर्न हूँ, है ना? तो आप लोग समझ लो, कितना भी सोचो age is just a number guys age is just a number हाँ लोगों को कॉम्प्लेक्स क्यों हो जाता है? ऐसा कमेंट क्यों करते हैं? कॉम्प्लेक्स मुझे समझ नहीं आता। जिज्जी जिज्जी ने आज अपना थोपड़ा भी दिखाया ऐसे करके, देखो। आप लोगों को मेरे को देख के कॉम्प्लेक्स हो जाता है, मुझे इस तरह के कमेंट्स करते हो। जिज्जी, कौन किसको कॉम्प्लेक्स होता है आपसे? आप मुझे ये बताओ, सब लोग अपने घर में खा रहे हैं, अपनी मेहनत से खा रहे हैं और आपसे अच्छा भी खा रहे हैं कुछ लोग। तो सबको जितना मिलता है उसमें लोग खुश रहते हैं। कॉम्प्लेक्स होने की कोई चीज़ नहीं है जिज्जी आप में। हम्म। खैर, ऐसा कमेंट क्यों करते हैं? उम्र को क्या छुपाना? ओ माय गॉड, आप कह रहे हो ये बात? जो लड़की आज तक तीस से ऊपर ही नहीं आई, आज भी बार बार कह रही थी मैं कितने की हो गई, मैं बत्तीस की हो गई, मैं तैंतीस की हो गई। अच्छा मेरा मैथ्स बहुत वीक है, मैं काउंट करती हूँ, पीछे गई बार बार, है ना। मैं हूँ थर्टी वन साल की। कुछ जिज्जी ने काउंट भी करके इतने महीने इतने दिन की हो चुकी हूँ। और Real Age, अब बर्थडे भी आ रहा है जिज्जी का अक्टूबर में, जो इतने टाइम से जो गाना गाई जा रही है, अक्टूबर में बर्थडे, अक्टूबर में बर्थडे। रील देख रही थी कि अक्टूबर मंथ में जो पैदा होती हैं वो <laughs> शहजादियाँ होती हैं, मतलब बा, बाकी जो महीनों में पैदा होती हैं वो तो शहजादियाँ होती नहीं हैं, वो पता नहीं क्या ही होती हैं, हैं। और मेरे पापा भी बोलते थे कि मैं बहुत ज़्यादा, है ना, पापा भी बोलते थे कि मैं शहजादी हूँ। और मेरे दादाजी भी बोलते थे मेरा माथा बहुत चौड़ा है। हाँ, मेरा माथा तो वैसे छोटा है, है ना, मेरा माथा बहुत चौड़ा है, तो जिसका चौड़ा बहुत लकी होते हैं, जिसका माथा बहुत चौड़ा होता है वो बहुत लकी होती हैं घर के लिए। फिर जिज्जी ने अपनी पुराने बचपन की फिर से वही चीज़ें जो दो कुछ चीज़ें कितने सालों से रिपीट कर रही हैं कि मेरे दादाजी बोलते थे पहले हमारे हालात अच्छे नहीं थे, लेकिन जब मैं पैदा हुई तो सब कुछ अच्छा हो गया था और फसल बहुत अच्छी हुई थी, है ना, तो दाने बहुत अच्छे हुए थे, तभी मेरा नाम निक नेम दानू है। तो जिज्जी का नाम आज से दानू है, जिज्जी को दानू बोलेंगे। और मैं पहला बच्चा थी, पापा बहुत प्यार करते थे मुझे, मैं पहली बेटी थी तो इसलिए मुझे बहुत प्यार करते थे। और फसलें भी अच्छी हुई थी, है ना। और मेरे बाल ना बहुत ब्राउन थे, ब्राउन, तो मैं जब भी नानी के जाती थी तो मुझे अंग्रेज़न बोलते थे मुझे। और आ, क्योंकि मैं शिमला से जाती थी ठंडी जगह से, तो लोग मुझे इस तरह बोलते थे। बस जब आप, जब आपको कोई गलत बोलता है तो मैं ये सोचती हूँ कि इनकी निजी ज़िंदगी में क्या ही हाल करते होंगे, मुझे ये से सोच आती है। जिज्जी सोच <laughs> जहाँ शौच वहाँ सोच है, जहाँ सोच वहाँ शौच, क्या होता है। तो जिज्जी आप ना सोचो, क्योंकि आप यहाँ पे झूठ के जो ये तमाशे लगाते हो ना, ये आप ही लगाते हो, यहाँ पे आके जो इतना रायता फैलाते हो। एज प्रॉपर कभी बताई तुमने? तुम तो तीस से ऊपर ही ना हुई जिज्जी। हाँ तीस, आज जिज्जी को फाइनली याद आया कि भैया हम हो गए हैं थर्टी थ्री ईयर्स ओल्ड। ऐसे कमेंट्स को रीड करके सब लोगों को <clears throat> ऐसे कमेंट्स को रीड करके मुझे यही लगता है कि अपनी निजी ज़िंदगी में क्या ही करते होंगे। हैं जी जी लोगों पे बाद में, और आज जो तुमने कॉम्प्लेक्स की बात करी है ना मतलब कौन से लोगों को इनसे कॉम्प्लेक्स होता है गाइस आप लोग बताओ मुझे कमेंट करके, हैं? फिर जिज्जी ने कल वो जो इयरिंग्स लाई थी ना एच से, सब लोगों को बहुत ही पसंद आया। बार बार जिज्जी दिखा रही थी कि इस बार तो मैं बस भैया कुछ भी हो जाए, अच्छे से तैयार होंगी रेडी होंगी। लोग कहते हैं हमेशा ये नहीं करती, ये नहीं पहनती। इस बार तो मैं बहुत अच्छे से तैयार होने वाली हूँ और कोई कसर नहीं छोड़ूँगी तैयार होने में अच्छे से। थोक में मैं सारा सामान ले आई हूँ और लास्ट में सूट्स दिखा रही हैं, ग्रीन कलर का, ऑरेंज कलर का और I think red colour का भी था और एक ग्रे कलर के सूट्स हैं जो इन्होंने सिलेक्ट किए हैं। लास्ट में इन्होंने हल्का सा दिखाया है। एक ब्लू कलर का भी सूट है जो मैंने मम्मी के लिए सिलेक्ट किया है, फाइनल किया है। ये रेड सूट चूज़ किया है, ग्रीन चूज़ किया है। बाकी मम्मी का दिखाया, लेकिन छुटकन्नी जिज्जी की कोई शॉपिंग से रिलेटेड जिज्जी तुमने कुछ नहीं दिखाया है। मतलब वो वहाँ पे कह रही है कि मैं इंपॉर्टेंट काम में बिज़ी हूँ और मैं दो तीन दिन तक मेरे वीडियोस भी हो सकता है ना आए। मतलब वो बेचारी घर के कामों में लगी हुई है। जिज्जी तुम्हें तरस नहीं आ रहा? मम्मी के लिए तो चलो तुमने फाइनल कर लिया, उसके लिए भी कुछ फाइनल कर लेती ड्रेस। हाँ, या इस बार भी तुम उसको, जैसे तुमने सगाई में उसको सब लोग कह रहे थे वो रॉयल ब्लू वाली ड्रेस, लेकिन तुमने उसको क्या पहनवा दिया है? ऐसे ही करने वाली हो जिज्जी, खुद पहन के जाओगी। अभी से इतने सारे suit select कर रही हो Anchal भाभी के साथ, उसका भी कुछ ले ही लो। मम्मी जी के लिए तो कर लिया, Anchal के लिए सिलेक्ट कर ही लो जिज्जी, जब इतनी ऑनलाइन Anchal के लिए कह रही हूँ, छुटकन्नी जिज्जी के लिए। हाँ, बाकी देखो भाई की शॉपिंग में भाई बेचारा क्या कर रहा है राम जाने, वो अकेला अकेला फिर रहा है। हाँ हाँ चलो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कर दो और जहाँ से भी देख रहे हो वीडियो, जगह का नाम ज़रूर लिख देना। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जिज्जी की एज थर्टी थ्री ईयर्स ओल्ड, जिज्जी के मुताबिक थर्टी थ्री भी गलत बताई हो जिज्जी तुम। चलो बाय बाय फ्रेंड्स।